जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने YouTube channel Sonu sir classes में एंड I hope आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। डियर स्टूडेंट्स, तो आप सभी की लगातार क्वेरी आ रही थी कि सर फॉर्म डेट अब एंड हो गया है, एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, इस पे एक वीडियो लाइए। तो इस वीडियो में हम आपको लाइव आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड करके दिखाएंगे। एक प्रोटोटाइप होगा कि कैसे आप अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहें और वीडियो को एक लाइक एक शेयर जरूर करें। डियर स्टूडेंट्स, आप सभी के एडमिट कार्ड आते ही आपको डाउनलोड करने के लिए आपको अपनी वेबसाइट, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है jeecup की, इस वेबसाइट पे आ जाना है, जो कि आपकी jeecup dot admission dot N I C dot in है। इस वेबसाइट पर आप आ जाएंगे। इसके बाद आपको कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड में यहाँ पर आपको लॉगिन बटन मिल जाएगा, जो कि एक यहाँ पर डाउनलोड एडमिट कार्ड करके जो है लॉगिन लिंक मिलेगा कुछ इस प्रकार से, जिसमें कि आपको सबसे पहले यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर फिल कर लेना है इस वाले बॉक्स में। इसके बाद आपको अपना पासवर्ड जो भी आपने बनाया है वो फिल करना है। ये जो कैप्चा कोड है वो आपको यहाँ पर फिल करना है और then आपको साइन इन बटन पर क्लिक करके लॉग इन कर लेना है। यदि आपको अपना पासवर्ड नहीं याद है, एडमिट कार्ड डाउनलोड करते समय नहीं याद रहता है, तो आप फॉरवर्ड पासवर्ड करके अपना पासवर्ड दोबारा बना सकते हैं, या फिर अगर आपको एप्लीकेशन नंबर अपना नहीं याद है तो यहाँ से फॉरवर्ड एप्लीकेशन नंबर करके अपना एप्लीकेशन नंबर दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। साइन इन बटन पर क्लिक करते ही आपको ये ऑप्शन मिलेगा जिसमें सेंड ओटीपी के दो ऑप्शन मिलेंगे, एक मोबाइल नंबर का और दूसरा ईमेल आईडी का। इनमें से कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे आप और उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी रिसीव होगा, उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करके और उसके बाद आप अपने डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाएंगे कुछ इस प्रकार से। डियर स्टूडेंट्स, मैं आप सभी को बता दूं कि यूपी पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2024 के लिए एक बिल्कुल न्यू बैच लक्ष्य बैच 2024 आप सभी के लिए यहां पर चलाया जा रहा है, जो कि बिल्कुल फ्री है यूट्यूब पर। डियर स्टूडेंट्स, लक्ष्य बैच की डेली लाइव क्लासेस के लिए आप सभी को Sonu sir classes YouTube channel को सब्सक्राइब करके रखना होगा। साथ में आप सभी टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेंगे, जहां पर आप सभी को डेली लाइव क्लासेस की पीडीएफ्स भी शेयर की जाती हैं। साथ में क्लास की सबसे पहली नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाती है, जिसका आपका नाम Sonu sir classes Telegram group है। इससे आप लोग जुड़ जाएंगे जाकर, जहां पर क्लासेस की सबसे पहले नोटिफिकेशन प्लस आप सभी को डेली फ्री पीडीएफ भी मिलता है, जिसका कोई चार्ज कोई पैसा आपको नहीं देना है। और इस बैच से अगर जो भी बच्चा जुड़ करके 100% अगर सभी क्लासेस को कवर करता है तो डेफिनेटली उसकी गारंटी हम लेते हैं कि उसका सरकारी पॉलिटेक्निक में सिलेक्शन होना ही है। तो डेली लाइव क्लासेस शाम को 7 बजे ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें, यूट्यूब चैनल पर लाइव बिल्कुल फ्री।
तो देखिए लॉगिन बटन पे क्लिक करते ही ये हमारा जो डैशबोर्ड का पेज है, ये डैशबोर्ड का पेज ओपन हो गया है। तो देखिए मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ व्यू और डाउनलोड एडमिट कार्ड पे।
तो जैसे ही मैंने यहाँ पे व्यू और डाउनलोड एडमिट कार्ड पे क्लिक करा तो देखिए मेरे पास कुछ स्टेप्स खुल करके आ गए। सबसे पहले क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर इनकम्प्लीट दिखा रहा है तो क्वालिफिकेशन देना पड़ेगा, भरना पड़ेगा। उसके बाद आपको अपलोड सर्टिफिकेट पे क्लिक करके सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद वेरीफाई आइडेंटिटी करनी पड़ेगी और सबसे लास्ट में चॉइस फिलिंग करेंगे एंड then आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप अगर देखो डायरेक्ट यहाँ पर एडमिट कार्ड डाउनलोडिंग के लिए क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आपका यहाँ पर एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड होगा। तो सबसे पहले हम क्वालिफिकेशंस पे क्लिक करेंगे। अगर आपने अपने टेंथ का सारा डिटेल भरा हुआ है तो बस आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सबमिट एंड नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। और अगर आपने नहीं भरा है तो आपको ये डिटेल्स भरनी पड़ेंगी, तो सारी डिटेल्स आप भर दीजिए जो कि आपके टेंथ क्लास की पूरी डिटेल यहाँ पे दिख रही है। जो बच्चे ट्वेल्थ के आधार पर भरे होंगे उनसे ट्वेल्थ का डिटेल जो है यहाँ पे मांगा जाएगा। तो हम यहाँ पे सबमिट एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर do you wish to save का ऑप्शन दे रहा है। यहाँ पर आपको यस पे क्लिक करना है जो कि इधर दिख रहा है। तो मैं यहाँ से यस पे क्लिक कर दे रहा हूँ। यस पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर लिख रहा है कि your qualification detail has been submitted successfully. आपको ओके पे क्लिक कर देना है जनरली। तो देखो मेरा पहला स्टेप जो है कंप्लीट हो गया है। क्वालिफिकेशन कंप्लीट करने के बाद उसके बाद आपको अपना सर्टिफिकेट टेंथ का अपलोड करना है। इसके लिए आपको क्लिक करना है अपलोड सर्टिफिकेट पे। मैंने साइड में यहाँ पे क्लिक करा अपलोड सर्टिफिकेट पे, तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन हमको मिल गया कि कितने से कितने केबी तक के हम लोग यहाँ पे जो अपना सर्टिफिकेट है उसको अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मिनिमम साइज 50 केबी और मैक्सिमम साइज 300 केबी का यहाँ पर दिख रहा है। यहाँ पर आपको अपना सर्टिफिकेट अपलोड करना है। यहाँ पर क्वेरी बहुत सारे बच्चों की ये है कि मेरा अभी तक हमारा रिजल्ट नहीं आया, मार्कशीट नहीं आया, तो मैं क्या करूँ। तो आप ऐसे में क्या कर सकते हैं कि यहाँ पर देखो लिखा जा रहा है क्लास ट्वेल्थ और इक्विवेलेंट मार्कशीट। तो आपके पे भी अगर ट्वेल्थ टेंथ लिख करके आ रहा है और आपके पास ओरिजिनल मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट नहीं है तो आप यहाँ पर अपना जो है नेट कॉपी अपलोड कर दीजिए, ठीक है ना। तो करना है 30 केबी से लेकर के 300 केबी के बीच में, ये jeecup के द्वारा आपको बताया गया है। तो 30 केबी से लेकर 300 केबी के बीच में अगर आपको क्लियरिटी भी चाहिए तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़ेगा। इसके लिए आपके पास एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो कि डीओसी स्कैनर है। ये आप अपने फ़ोन में डाउन काम करना है कि आपके साइज़ को मैनेज करना है। यहाँ साइज़ देखो 422 के बी दिखा रहा है इस फाइल का, तो हम इसको मैनेज करना चाहते हैं। तो देखो एक कंप्रेस का कंप्रेस का बटन दिया हुआ है जिसको हम थोड़ा सा हम यहाँ पे देखो कम करेंगे, अगर गुड पे कर देंगे तो देखो 117 के बी में आ गया ये, है ना। तो देखो अब यही फाइल जो थी अब, अब आपको यहाँ पर 117 के बी में देखने को मिल रही है। कहाँ दिख रहा है? यहाँ दिख रहा है, देखो 117 केबी में है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप कंप्रेस कर सकते हो। एक ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है जो कि सेव का बटन है, इस सेव बटन पे क्लिक करना है एंड आपको सेव कर लेना है इस पीडीएफ को। तो नेट कॉपी मान्य हो जाएगी इस केस में, तो नेट कॉपी आप अपलोड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अपलोड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चूज फाइल का यहाँ पर ऑप्शन आपको दिख रहा है, यहाँ पे चूज फाइल पे आपको क्लिक करना है और अपना फाइल सिलेक्ट कर लेना है जो भी आप यहाँ पे आप अपलोड करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर ऑप्शन खुल गया है, यहाँ पर हमको फाइल्स का ऑप्शन दिख रहा है, फाइल्स पे हम क्लिक करके अपलोड कर लेंगे। तो आप देख पा रहे हैं जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे टेंथ क्लास का रिजल्ट अपलोड कर दिया है। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको सबमिट एंड प्रीव्यू का, इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। सबमिट जैसे क्लिक किया तो ये कह रहा है कि एक बार सेल्फ वेरीफाई करिए चेक करके। तो यहाँ पर आपको सेल्फ वेरीफाई करना पड़ेगा जो कि साइड में दिया हुआ है ना, तो यहाँ पर आपको जो है सेल्फ वेरीफाई करना पड़ेगा क्लिक करके। तो यहाँ पर आपको क्लिक करके और सेल्फ वेरीफाई कर लेना है। तो यहाँ पर क्लिक करके हमने सेल्फ वेरीफाई कर लिया एंड then आपको यहाँ पर फाइनल सबमिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। फाइनल सबमिट बटन पे जैसे ही हमने क्लिक किया तो देखिए यहाँ पर अगला जो स्टेप है यानी कि आपका अपलोड सर्टिफिकेट का जो स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है। अगला स्टेप है हमारा वेरीफाई आइडेंटिटी का। तो वेरीफाई आइडेंटिटी पे को हम लोग करने के लिए यहाँ पर देखिए न्यू करके लिख के ब्लिंक भी कर रहा है कि वेरीफाई your identity का ऑप्शन हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है। तो हमको यहाँ पे क्लिक करना है वेरीफाई your identity पे एंड जैसे ही हम वेरीफाई your identity पे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का हमारा जो है वेब पेज ओपन होकर के मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपको दी जा रही हैं, जैसे यहाँ पर आपका आधार एप्लीकेशन संख्या, एप्लीकेशन नंबर आपको दिया जा रहा है, साथ में आपको अपना नाम दिया जा रहा है, आपका जो भी जेंडर है वो दिया जा रहा है, साथ में आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपको दिया जा रहा है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर लिखा जा रहा है कि उम्मीदवारों से अनुरोध है कि वे नीचे दिए गए विकल्पों में से किसी एक का चयन करें और आगे बढ़ें। ठीक है, अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखना कि अगर किसी का डेट ऑफ बर्थ वगैरह अगर गलत है, कोई भी मिस्टेक है अगर आपके डेट ऑफ बर्थ या फिर इनमें से किसी भी चीज़ में, जेंडर वगैरह में, ठीक है, तो आप यहाँ अपडेट कर सकते हो। कैसे कर सकते हो, यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर साझा करने को तैयार नहीं हूँ, या फिर आप यहाँ पे अन्य कोई जानकारी भर करके, ठीक है। लेकिन अगर आपका यहाँ पे डिटेल सारा सही है, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है कि मैं स्वेच्छा से अपना आधार नंबर साझा करने के लिए सहमत हूँ और मुझे पता है कि इसको उपयोग जो है यहाँ पर आधार रिकॉर्ड में उपलब्ध मेरे व्यक्तिगत पहचान विवरण का मिलान करके और 2023 यूपीजेई 2023 के लिए मेरी पहचान स्थापित करने के लिए किया जा रहा है, ठीक है। इस पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। और सेकंड ऑप्शन देख पा रहे हैं आप, आधार कार्ड में मेरी जानकारी वही नहीं है जो आवेदन पत्र में दर्ज की गई है, तो इस पे आप क्लिक करके अपना अपडेट करने का भी ऑप्शन आपको मिल सकता है, है ना। तो आप क्लिक करेंगे, बट जिसका सही है उसको पहला ऑप्शन यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है, यानी पहला ऑप्शन यहाँ पे चूज करना है। तो हम पहला ऑप्शन यहाँ पे चूज कर ले रहे हैं। पहला ऑप्शन चूज करने के बाद यहाँ पर आपको आधार नंबर अपना डालने का ऑप्शन दिया जा रहा है, तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर जो भी है उसको आपको फिल करना होगा।
तो मैं फटाफट से यहाँ पे आधार नंबर फिल कर दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर डिक्लेरेशन में आपको यहाँ पे टिक करना है एंड आपको then यहाँ पे कैप्चा का जो कैप्चा कोड दिया है ये कैप्चा आपको फिल करना है और सबसे लास्ट में यहाँ पर आपको जो है सबमिट का ऑप्शन दिख रहा है, सबमिट आपको कर देना है, ठीक है। तो फटाफट से मैं डिटेल्स भर करके और सबमिट करके आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप सभी को स्क्रीन पे दिख पा रहा है कि मैंने अपना आधार एंट्री कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर बॉक्स में मैं क्लिक करूँगा और उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करूँगा। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर दिया बॉक्स पे, then हमारा सबमिट बटन इनेबल हो गया। मैंने सबमिट बटन पर क्लिक कर दिया और देखिए जैसे ही आपने सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर लिख के आएगा कि your identity has been submitted successfully. आपको यहाँ कोई भी गलती इन सब में नहीं करनी है। जैसे जैसे मैं आपको करके बता रहा हूँ वैसे वैसे ही आपको करनी है, क्योंकि आपने अगर गलती कर दी यहाँ पे तो गलती करने के बाद आप उसको सही नहीं कर पाओगे, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पर फिल चॉइस का ऑप्शन आपको आ रहा है, तो आपको बस एक फॉर्मेलिटी पूरी करनी है। यहाँ पर अभी आपकी चॉइस फिलिंग नहीं हो रही, यानी अभी आप अपना कॉलेज नहीं चूज कर रहे, बस फॉर्मेलिटी है कि इनका कहना है कि आपको कॉलेज जो है चूज करना ही पड़ेगा, तो आप चूज कर सकते हैं। चॉइस फिलिंग पर क्लिक करने के बाद हम हमको जो चॉइस फिलिंग का पेज है वो यहाँ पर आपको जो है देखने के लिए मिल जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपसे पासवर्ड मांगा जा रहा है सबसे पहले, तो आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड जो है सबसे पहले एंट्री करना होगा, जो आपने अभी लॉगिन करते टाइम जो है पासवर्ड डाला था। तो ये पासवर्ड यहाँ पर फटाफट से मैं एंट्री करके उसके बाद आपको दिखाता हूँ आगे का प्रोसेस। यहाँ पे जैसे ही आप अपना पासवर्ड फिल करके और सबमिट करेंगे, दोबारा से यही पेज आपको ओपन होकर के मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे टाइमिंग आप लोग देख लीजिए, 20 मिनट के अंदर ही आपको अपना जो भी टास्क है वो पूरा कर लेना है। ज़्यादा टाइम यहाँ पे नहीं लेना है, नहीं तो आपको लॉग आउट कर देगा, दोबारा से बाहर फेंक देगा, है ना। तो यहाँ से गवर्नमेंट में आप कोई भी, आप मान लो मुझे गोरखपुर का चाहिए तो मैं गोरखपुर सीधे जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक गोरखपुर मुझे दिख गया यहाँ पे, ठीक है। तो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक गोरखपुर मैं यहाँ से सिलेक्ट कर ले रहा हूँ, ठीक है। पहला जो है आप उसको इंस्टीट्यूट टाइप पे ही छोड़ दीजिए, ठीक है। और पहले पे कोई आप पहला जो फिल्टर है उसको मत लगाइएगा, यहाँ से आप कॉलेज अपना सर्च कर लीजिए जो भी आपको करना है। Then आपको सारे ब्रांचेज यहाँ पे दिख जाएंगे कि कौन से ब्रांच में आपको एडमिशन लेना है। इसमें से कोई भी आप चूज कर लीजिए। लाइक यहाँ पे मुझे सिविल इंजीनियरिंग सबसे पहले पे दिख रहा है, तो मैं यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग में ऐड वाले बटन पे क्लिक करके ऐड कर लूंगा, ठीक है। तो यहाँ save and go to home का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया। यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक करना है, एक मैसेज आएगा, यहाँ पर आपको ओके का बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके करोगे यहाँ पे मैसेज आ जाएगा कि आपका एक चॉइस सेव हो चुका है और आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा डायरेक्ट आपके होम पेज पे, ठीक है। ऑप्शन दिख जाएगा आपको यहाँ पर एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का, यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे एंड आप देख सकते हो इस समय कि डाउनलोड एडमिट कार्ड का ऑप्शन हमारे लिए इनेबल हो गया है। तो हम लोग यहाँ पे डाउनलोड एडमिट कार्ड पे क्लिक करके और अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। कार्ड अपना दिख जाएगा, जो कि यहाँ पर देखो सबसे टॉप में आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है जो कि एडमिट कार्ड यहाँ पर डिटेल के नीचे ही आपको प्रिंट करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है इसमें, सिर्फ आपको प्रिंट बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे प्रिंट बटन पर क्लिक करोगे, ऐसा कुछ इंटरफेस आपके जो इंटरनल सॉफ्टवेयर है आपके मोबाइल में, वहां पर आपको पीडीएफ सेव करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहां पर जो पीडीएफ का बटन सबसे कॉर्नर में दिख रहा है ये ना, इस पे आपको क्लिक करके और ये पीडीएफ सेव कर लेना है, ठीक है। तो वैसे तो मैंने कोई भी पॉइंट इसमें छोड़ा नहीं है जिससे आपका थोड़ा भी कंफ्यूजन रहे एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने को लेकर के, लेकिन इसके बावजूद भी मैं आपसे कह रहा हूं कि अगर आपको कोई भी डाउनलोड करने में एडमिट कार्ड को दिक्कत आती है तो मेरे WhatsApp number nine zero seven six nine two nine seven eight four पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। साथ में आप इस नंबर को नोट करके रखिएगा, जब आपका एग्जाम हो जाएगा एंड रिजल्ट आ जाएगा तो उस टाइम आप इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके अपने रैंक के अकॉर्डिंग जिस कॉलेज में आपको एडमिशन मिल सकता होगा उस कॉलेज की लिस्ट प्रोवाइड करा दूंगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, फ्री में काउंसलिंग भी हो जाएगी आपकी। एंड
सो डियर स्टूडेंट्स, हमें उम्मीद है कि आपको पता चल गया होगा कि कैसे पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2024 का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे आप। आप सभी को मैं दोबारा से बता दे रहा हूं, एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड करने के लिए आपको अपना क्वालिफिकेशन की जो भी मार्कशीट सर्टिफिकेट है उनको तैयार रखनी है। जैसे टेंथ का एग्जाम दे रखा है आपने, तो आपको यहाँ पर उसके लिए पहले से रेडी होके रखना पड़ेगा, है ना। कुछ भी आपको एक अपलोड करना ही पड़ेगा data, online offline marksheet upload करिए। इसके अलावा आप अपने यहाँ पर एक आईडी जो है आ, अपने पास रखिए, लाइक जैसे आधार कार्ड रखिए, है ना, उसकी स्कैन्ड कॉपी जैसे इस वीडियो में बताई गई, लाइव सेशन में बताई गई, उसको आप फॉलो करिए, उस तरीके से रखिए। और चॉइस फिलिंग के लिए तैयार रहिए। चॉइस फिलिंग आप यहाँ पर कोई भी एक कॉलेज चूज कर सकते हैं, प्राइवेट ना चूज करें, गवर्नमेंट कोई भी कॉलेज चूज कर सकते हैं। और उसके बाद अपना यहाँ पर एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। एक से अधिक चॉइसेस भी दे सकते हैं अगर आपकी इच्छा हो तो, ठीक है। तो इस तरीके से कर, करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करके प्रिंट करके एक कॉपी अपने पास रखिए और एक कॉपी आप अपने एग्जामिनेशन के लिए रखिए, क्योंकि ऐसा होगा, हो सकता है कि बाद में आप एडमिट कार्ड को वेबसाइट से डाउनलोड ना कर पाएं। सो ये एक प्रोटो प्रोटोटाइप था जिसमें कि हमने आपको बताया कि एडमिट कार्ड एक्चुअली डाउनलोड कैसे करना है आपको, क्या प्रोसीजर उसके होने वाले हैं। इसमें थोड़े बहुत चेंजेस हो सकते हैं जो कि एक्चुअली जब आपके एडमिट कार्ड रिलीज होंगे तो वो हम आपको बता देंगे कि किस तरीके से आपको एक्चुअली लाइव कैसे डाउनलोड होना है, वो हम डाउनलोड भी करके लाइव आपका दिखाएंगे। बहुत सारे बच्चों का डाउनलोड भी कर देंगे। इसके लिए चाहिए कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और जैसे ही एडमिट कार्ड रिलीज होंगी उनकी उसकी वीडियो सबसे पहले आएगी और लाइव जब भी हम आएंगे वहां पर आप अपने रोल नंबर और अपनी जानकारी साझा करके हमारे साथ और अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड करवा पाएंगे, ठीक है। तो आप इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें ताकि जैसे ही एडमिट कार्ड आए तो उसकी इंफॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो मान के चलिए बहुत सारे बच्चे जो डेट पूछ रहे थे कि सर कब तक हमारे एडमिट कार्ड आ जाएंगे तो हो जाएंगे, तो ये आपको यहाँ पर एक जो है नोटिफिकेशन दिख रहा है उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद उत्तर प्रदेश में, है ना, उत्तर प्रदेश की ओर से, जहां पर आपको मैं दिखा दूं कि एडमिट कार्ड की जो डेट है यहाँ पर वो आपकी 10 मार्च 2024 है। तो 10 मार्च 2024 को आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। तो आपके जो एडमिट कार्ड की डाउनलोडिंग की जो डेट होने वाली है वो 10 मार्च 2024 होने वाली है और एडमिट कार्ड आप सभी अपने 10 मार्च 2024 से डाउनलोड कर पाएंगे। ये ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है jeecup की, जी, संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की, इस आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं कि आपको बताया गया है कि 10 मार्च 2024 से आप यहां पर अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट jeecup dot admission dot N I C dot in से, है ना। और परीक्षा की डेट में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। परीक्षा की डेट अभी भी आपकी यहाँ पर 16 से लेकर के 22 मार्च के बीच में दिखाई जा रही है। तो परीक्षा ऑन टाइम होने की संभावना पूरी है यहाँ पर। सो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी रेडी रहें और बिल्कुल समय नहीं है, लेकिन ये है कि जितना समय आपके पास है उतना ही आपसे जिन बच्चों की कंपटीशन है उनके पास भी उतना ही समय है। तो डेफिनेटली आपके पास अगर 16 से 22 तक परीक्षा है, आपके पास अगर 5 दिन है, 6 दिन है, 7 दिन है, जो भी टाइम है उतना ही टाइम आपके सहपाठी के पास भी है, आपके साथ जो पढ़ रहे हैं, जो तैयारी कर रहे हैं उनके पास भी है। तो अगर डेली लाइव क्लासेस से जोड़ करके मिसलिनियस क्वेश्चन के साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को अगर आप तैयार करते हैं तो डेफिनेटली आपके सिलेक्शन की चांसेस ज़्यादा होंगे। इसलिए डेली लाइव क्लासेस ज्वाइन करिए। शाम को 7 बजे लाइव डेली हो रहा है। इसके अलावा 3 से 4 घंटे वाली महा मैराथन क्लासेस, जिसमें हर क्लास में 100 एमसीक्यूज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम आपको सॉल्व कराना शुरू करेंगे, जो कि पीवाईक्यूज भी होंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी होंगे विद कंसेप्ट एंड ट्रिक्स। ये सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी बिल्कुल इसे मिस ना करें और बिल्कुल लाइव क्लासेस को ज्वाइन करिए, मिस एक भी क्लासेस ना करें, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और जैसा कि आप सभी को पता है, Sonu sir classes YouTube channel पर, प्लेटफॉर्म पर आपको कुछ डिफरेंट एक यूनिक कंटेंट मिलता है, जिसकी मदद से आप सभी बड़े आसानी से कठिन से कठिन पेपर को भी हल कर सकते हैं। तो समझने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। अगर डेली लाइव क्लासेस ज्वाइन करेंगे तो सारी चीज़ें बहुत आराम से आपको यहाँ पर सीखने को मिलेगा, बहुत आराम से चीज़ों को सीख पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, अपने सभी साथियों तक पहुंचाइएगा जो पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2024 की तैयारी कर रहे हैं। हमारे साथ जुड़ करके शानदार जानदार बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।